तो जैसे कि अभी बात हुई दस महाविद्याएं, अब दस महाविद्याएं होती क्या हैं? दस महाविद्याएं होती हैं जैसे दस देवियां हैं जिनके पास अलग-अलग विद्या है और हर एक विद्या का मतलब अलग होता है। हर एक को अटेंड करना, अटेंड मतलब उसको समझना, उस तक पहुंचना और उसको यूज करना। इसमें सिद्धियां भी होती हैं, उसमें यंत्र भी होते हैं, तंत्र भी होते हैं और मंत्र भी होते हैं। ठीक है। अब दस महाविद्याएं जो हैं उसमें से पहली है काली माता, फिर है त्रि तारा देवी, फिर है त्रिपुरा सुंदरी, फिर भुवनेश्वरी, छिन्नमस्ता, भैरवी, धूमावती, बगलामुखी, मातंगी और कमला। इसमें से कुछ को तो हम रेगुलर पूजा करते हैं, जैसे कमला इज लक्ष्मी, तो हम लक्ष्मी जी की तो पूजा जनरली करते ही हैं घरों में, और दिवाली पर भी तो बहुत ज्यादा किया जाता है। ठीक है। उसके बाद त्रिपुरा सुंदरी का नाम भी आप लोगों ने बहुत सुना होगा, है ना। फिर एक है जो काली माता है, और आजकल तारा देवी का भी बहुत नाम आ रहा है, ग्रीन तारा मंत्राज और ग्रीन तारा रहस्य, है ना। तो हम जहाँ यहाँ पर Humkara विद Haleem जो एसोसिएटेड है वो दो महाविद्याओं, ये जो दस महाविद्याएं हैं इसमें से दो देवियों के ऊपर है, that is काली माता और बगलामुखी माता। ठीक है। काली माता से तो आप सभी लोग परिचित हो अच्छी तरीके से, है ना। और उनका रूप भी आपको एकदम भयानक, हाथ में मुंड पकड़े हुए, तलवार पे से खून निकल रहा है, शिवजी उनके पैरों में लेटे हैं, उनकी जीभ बाहर है, यही वाला रूप आप लोगों ने सबने देखा है आज तक और उसी की पूजा करी है, है ना। बगलामुखी माता जो है उनको पीताम्बरी देवी भी कहा जाता है। तो पहली बात तो ये है कि हम इन दो ही देवियों की क्यों इसमें Humkara विद Haleem में पूजा करेंगे या इनके बारे में जानेंगे या इन्हीं के सिर्फ सिंबल्स करके और इनके प्रोसेसेस को एक उसको सॉरी सिंबल्स को प्रोसेस में ढालकर हीलिंग करेंगे, ऐसा क्यों है? ओके, हम लोगों को प्रॉब्लम क्या होती है? सबसे बड़ी जो इंसान के जीवन की प्रॉब्लम है वो है जीवन और मरण, है ना। इसी चक्रव्यूह में हम लोग पैदा होते हैं और इसी में मर जाते हैं और यही सोचते रहते हैं कि हम पैदा क्यों हुए, है ना। यही होता है ना। कई बार, कितनी बार आप लोगों के मन में आया कि यार क्यों पैदा हुए हम, मतलब जरूरत क्या थी हमें पैदा होने की, इतनी प्रॉब्लम से घिरे हुए हैं, इस मोह माया से घिरे हुए हैं, कुछ ना कुछ आता ही रहता है। कितनी बार मन में आया है?
अगर आप पैदा हुए हो हाँ, तो अगर आपके मन में ये शब्द आते हैं या ये क्वेश्चन आते हैं खुद के लिए, तो कहीं ना कहीं कुछ तो रीजन होगा ना, कुछ तो पर्पस होगा ना आपका इस दुनिया में आने का।
बहुत बार।
तो आप जानते हो आप क्यों आए हो इस दुनिया में? सिंपल सी बात है, अपने कर्म काटने। यही कहते हैं ना, बड़े बुजुर्गों से यही सुना है ना, आपके कर्मों के बेस के ऊपर आपका अ, जन्म होता है, राइट? तो हम यहाँ पर इन्हीं चीजों को समझने आए, और अगर हमारे जो कर्म है उनसे कैसे हम छुटकारा पाएँ, जो हमारे बुरे कर्म है। देखिए दो तरीके के कर्म होते हैं, एक अच्छे और एक बुरे। अच्छे कर्मों को तो बढ़ाना है और बुरे कर्मों को हटाना है। यही मेन पर्पस है लाइफ का, है ना? तो इसके ऊपर ही ये पूरी विद्या है, इसी के ऊपर है कि किस तरह से हम इस जन्म और मृत्यु का जो विशेष सर्कल जिसको हम कहते हैं ना, जन्म लेना, जीना, फिर मरना, और फिर उसके अंदर सारी चीजें होना, है ना, उन सब चीजों को समझना और फिर उसको किस तरह से अपने जीवन में लेकर आना, अच्छी चीजों को, अच्छे कर्मों, ये सब उसी के ऊपर बेस्ड। कैसे हमारी बुद्धि सही होना, हमारे काम होना। तो जब मैं आपको बेनिफिट्स बताऊँगी तो आपको काफी कुछ क्लियर हो जाएगा कि इस विद्या जो Humkara विद Haleem का जो मोडेलिटी है वो किस लिए है और क्यों है और इससे फायदा क्या होने वाला है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमें जानना जरूरी है कि ये कहाँ से आई, क्यों आई, किसने बनाई, है ना, ये जानना जरूरी है ना। तो चलिए, माँ काली का तो मैंने यहाँ फोटो भी डाला हुआ है, तो यही है जो इन जनरल हमको दिखता है, ये काली माता है। ये है बगुलामुखी माता। ये स- अ, हंस पे सवार होती है। जो बगुला होता है ना, सफेद गर्दन, लंबी सी रेड कलर की चोंच, वो उनका वाहन है। और ये पीले वस्त्र पहनती हैं, इनका नाम अ, पीताम्बरी माँ भी है। दूसरी चीज ये है कि इनके बारे में दो चीजें अ, बहुत लोग जानते हैं जो तंत्र मंत्र करते हैं, उनके लिए इनकी साधना बहुत जरूरी होती है, ठीक है, क्योंकि इनकी जो साधनाएँ हैं वो इन्हीं सब चीजों को के लिए होती हैं। बहुत सारी हैं, बहुत बुराइयाँ ये हटाती हैं और बहुत सारी चीजें आपके सामने खोल के रख देती, और बहुत पावरफुल इनके मंत्र होते हैं। ओके, ये एक तरह से आपको जिंदगी जीने की सलाह होती है ना, हम कहते हैं विजुअल्स जो होते हैं या पॉइंट ऑफ व्यूज होते हैं, हमारे इंटेलेक्ट्स होते हैं, इंट्यूशंस होती हैं, वो सब ये क्लियर आउट, इल्यूजन्स हटाती हैं, ठीक है।